हरे कृष्णा, आज की सरल कहानी में मिलकर प्रवेश करते हैं। भक्त विजयन सुबह जल्दी स्नान करके विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ किया करता था। मंदिर जाता, परिक्रमा लगाता, पर फिर भी उसको कुछ कमी सी लगती थी। ये सब करके भी प्रसन्नता में कुछ कमी थी। विजयन अपने गुरुजी के पास जाकर ये बात बताता है। गुरुजी अपने एक दूसरे भक्त को आवाज़ लगाते हैं और पूछते हैं, पुत्र, तुम कैसे हो? परिवार कैसा है? भक्त तुरंत प्रसन्नता से बोला, गुरुदेव, मैं बहुत अच्छा हूँ, आनंद में हूँ और मेरा परिवार भी बहुत प्रसन्न है। गोविंदा गोविंदा, ये कहकर कूदने लगा। यह देख विजयन आश्चर्यचकित रह गया और थोड़ा उदास भी हुआ। गुरुदेव, कोई इतना प्रसन्न कैसे हो सकता है? मैं सब कुछ करता हूँ, सुबह उठकर नहा धोकर विष्णु सहस्त्र नाम का जाप, पूजा, परिक्रमा। तब गुरुदेव बोले, पुत्र, तुम सहस्त्र नाम जाप करते हो, वो बहुत अच्छी बात है, परंतु गोविंदा गोविंदा का कीर्तन में सब जापों नामों का आनंद छिपा है। द्रौपदी ने गोविंद को ही पुकारा था, तब उसकी लाज बची थी। इसलिए पुत्र, तुम गोविंदा गोविंदा कहो और आनंद में रहो। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।